Everyone welcome back my channel कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे। मैं अपने चैनल पर ऑनलाइन क्लासेस लेती हूँ, जिसके तहत मैं इस तरह से वीडियो डालती हूँ जैसे आप घर बैठे आसानी से सीख सकते हैं और सीखने के बाद सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। तो, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी तो वीडियो देखेंगे ना। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा जैसे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जाती रहे। अभी गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और गर्मियों में स्किन पर टैनिंग बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो आज मैं वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप टैनिंग को दूर कर सकते हो और साथ ही ये भी बताऊँगी कि ब्लीच और D-Tan में क्या फ़र्क है। अच्छा, मेरे पास काफ़ी सारे मैसेज आते हैं कि ब्लीच और D-Tan में क्या फ़र्क है, तो आज मैं आपको दोनों का डिफरेंस भी बताऊँगी। तो जो आज मैं आपको ब्लीच और D-Tan दिखा रही हूँ वो ये इस तरह से है।
तो फ्रेंड्स आज मैं आपको जो दिखा रही हूँ ब्लीच और D-Tan दोनों दिखा रही हूँ। पहला जो D-Tan दिखा रही हूँ ये ग्लो वाला है, दूसरा ये रागा का D-Tan है, ये है charcoal D tan. Charcoal D tan भी आता है जिससे आपकी जो टैनिंग होती है वो अच्छे से रिमूव हो जाती है। दोनों को ही जेंट्स मेल फीमेल दोनों यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको ब्लीच दिखा रही हूँ, एक है ये ऑक्सी लाइफ की ब्लीच, ये भी गाइस काफ़ी अच्छी है, और दूसरी मैं आपको दिखा रही हूँ फेम की। मतलब ब्लीच तो काफ़ी ब्रांड की आती हैं, लेकिन गर्मियों के लिए जो बेस्ट है ये ऑक्सी लाइफ की काफ़ी अच्छी है। तो इनको आप फेस और बॉडी में दोनों में कर सकते हो। जो ये D-Tan है, ये एक ये वाला दिखा रही हूँ जो ग्लो D-Tan है, और ये है चारकोल D-Tan, ये आपको इस तरह से ब्लैक मिलेगा। दोनों ही D-Tan काफ़ी अच्छे हैं। अगर आपको ब्लीच नहीं सूट करती है तो आप D-Tan यूज़ कर सकते हो। ये वाली जो ब्लीच क्रीम है आपके स्पॉट को दूर करती है। ब्लीच क्रीम क्या करती है, ब्लीच क्रीम आपके रोए को कलर कर देती है, जिससे स्किन का कलर जो होता है ओरिजिनल वो अच्छे से क्लियर दिखता है, रोए से ब्लैक ब्लैक सा लगता है। तो ब्लीच का काम ये होता है। अगर आपके ब्लीच नहीं सूट करती है तो आप D-Tan भी यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको जो है साथ में एक्टिवेटर तो मिलेगा ही जो आप ब्लीच में यूज़ करते हो। उससे पहले आपको प्री क्रीम मिलती है, जैसे ब्लीच करने से पहले हम लोग क्रीम लगा लेते हैं। गर्मियों में आप डायरेक्ट ब्लीच मत लगाओ, अगर आपके प्री ब्लीच क्रीम नहीं मिल रही तो आप रोज़ वाटर भी लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद ब्लीच में भी आप थोड़ा सा ना रोज़ वाटर मिक्स करके ही लगाओ, क्योंकि गर्मियों में ना स्किन बड़ी झुलस सी जाती है और दाने वाने ना निकले इसलिए। फिर उसके बाद जो है एक लास्ट में भी जो है आप टोनर लगा दो। अगर आपके पास ये मिली है क्रीम तो आप बाद में ब्लीच करने के बाद भी आप इसको लगा सकते हो। तो ये ऑक्सी लाइफ जो ब्लीच है इसमें आपको सारी चीज़ें मिल रही हैं। जो फेम की है इसके साथ आपको सिर्फ एक्टिवेटर मिलता है। इसमें आपको प्री ब्लीच या क्रीम या फिर बाद वाली कोई क्रीम आपको इसमें नहीं मिलती है। ये आपको सिर्फ एक्टिवेटर और ब्लीच क्रीम मिलती है। तो इसको भी ले सकते हो, उसको भी। मुझको ऑक्सी लाइफ वाली ब्लीच काफ़ी अच्छी लगती है। अब हम लगाने जा रहे हैं D-Tan. D-Tan मैं लगाऊंगी। अच्छा हाँ, इसके साथ आपको एक स्पून भी मिलती है। मैं लगाने जा रही हूँ D-Tan, ये रागा का है और दूसरा है वाइट ग्लो का।
दोनों ही D-Tan काफ़ी अच्छे हैं। ये वाला भी गर्मियों में काफ़ी चलता है D-Tan, जिसमें आपको ब्लैक वाला है, जो चारकोल वाला है, काफ़ी अच्छा है। मेल फीमेल हर कोई यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है। और D-Tan को आप पंद्रह दिन में भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ब्लीच को आप पंद्रह दिन में नहीं यूज़ करना है। ब्लीच को आप एक महीने से पहले तो आपको बिल्कुल नहीं यूज़ करना है। तो मैं ये जो है रागा का ये वाला तो नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि मैं धूप में भी कम जाती हूँ, तो मैं आज लगा रही हूँ ये वाला वाइट वाला। तो ये भी ग्लोई है, काफ़ी अच्छा है, तो इसको भी आप लगा सकते हो, ले सकते हो। इन सब का लिंक मैं आपको दे दूंगी, अगर आपको लेना है तो आप नीचे जा कर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो। वैसे मैं अमेज़ॉन से ही <laughs> सारी चीज़ें मंगाती हूँ, तो मैं उसी का लिंक आपको दे दूँगी, आपको लेना है तो ले सकते हैं। और अभी देखो मेरी ख़त्म हो रही है, तो मैंने फिर से ऑर्डर भी दे दिया है, क्योंकि गर्मियों में D-Tan लोग बहुत ज़्यादा कराते हैं। अच्छा, D-Tan आप फेस के साथ साथ आप अपनी फुल बॉडी में भी कर सकते हो, जैसे अपने हाथों में लगा सकते हो, गर्दन वगैरह में भी लगा सकते हो टैनिंग दूर करने के लिए। वैसे हाथों पैरों के लिए ब्लीच भी काफ़ी सही रहती है। अगर आपको फेस में ब्लीच नहीं सूट करती तो आप हाथ पैर पे ब्लीच लगा सकते हो, टमी में लगा सकते हो। D-Tan यहाँ पर मैं दो स्पून करीब ले लूँगी अपने फेस के हिसाब से। इसको आप ऐसे भी लगा सकते हो, हल्का सा ब्रश से चला करके, थोड़ा सा ये थिक सा लग रहा है तो ब्रश से जब चलाएंगे तो बिल्कुल सॉफ्ट सा क्रीमी सा हो जाएगा। और नहीं तो आप इसमें थोड़ा सा रोज़ वाटर भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैं रोज़ वाटर डालूंगी। रोज़ वाटर डालने से थोड़ा सा स्किन को ठंडक पहुँचती है, तो मैं इसमें रोज़ वाटर डाल दूँगी। D-Tan आप अपनी आँख के आसपास भी लगा सकते हो, लेकिन ब्लीच आपको आँख के पास बिल्कुल भी नहीं लगानी है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसको लगाऊंगी। इसको कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बताऊंगी।
ब्लीच से आपके फेस के रोए ब्राउन हो जाते हैं, लेकिन D-Tan से आपके फेस के रोए ब्राउन नहीं होते हैं, लेकिन हाँ फेस की टैनिंग बिल्कुल चली जाती है। अगर आपको ब्लीच सूट नहीं करती तो आप D-Tan use कर सकते हो। D-Tan कैसे लगाना है तो पहले हम अपने बालों को इस तरह से कर लेंगे ऊपर।
जब भी आप ब्लीच लगाते हो D-Tan से तो खैर बालों में अगर लग भी जाएगी तो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है, D-Tan लग जाएगा। लेकिन अगर आप ब्लीच लगाते हो तो बालों को बिल्कुल भी ऊपर इस तरह से कर लो और बैंड भी ज़रूर लगा लो, क्योंकि अगर बालों में जो है ब्लीच क्रीम लग जाती है तो बालों का कलर ना ब्राउन ब्राउन सा हो जाएगा। और वैसे अभी तो मैं ब्लीच नहीं लगा रही हूँ, D-Tan ही यूज़ कर रही हूँ, लेकिन मैं आपको भी साथ साथ ये भी बताती जा रही हूँ कि ब्लीच में आपको क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पूरे फेस को कर लेंगे क्लीन। और क्लीन करने के बाद, क्लीन करने के लिए आप रोज़ वाटर भी ले सकते हो, क्लींजिंग मिल्क भी ले सकते हो। तो फेस पे मेकअप नहीं होना चाहिए, कुछ भी आप यूज़ कर रहे हो तो फेस पे मेकअप नहीं होना चाहिए। जब आप ब्लीच लगाते हो तो ब्लीच लगाते समय भी आपको रोज़ वाटर से अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है। गर्मियों का सीज़न है तो आप पहले टेस्ट ले लेना, मतलब कहीं भी आप पैच वगैरह लगा करके देख लो, अगर आपको ईचिंग की प्रॉब्लम होती है। अगर D-Tan से तो आपको बिल्कुल भी ईचिंग नहीं होगी, हल्का सा ठंडा ठंडा सा लगेगा। लेकिन ब्लीच से आपको ईचिंग की प्रॉब्लम होगी, हल्की सी झुंझुनाहट सी लगती है। अगर वो ज़्यादा लग रही है, जलन जैसी लग रही है, तो आप ब्लीच ना ही लगाओ तो ज़्यादा सही है। D-Tan लगाने के लिए आप ब्रश की मदद भी ले सकते हो, फिंगर की मदद से भी आप लगा सकते हो। इसको हम पूरा अपने आँख के पास तक ऐसे लगा लेंगे।
और ये हल्का सा ना ठंडा होता है ना तो हल्का सा ऐसा लगेगा आपको जलन जैसे ही, लेकिन जलता नहीं है, बहुत ही बढ़िया रहता है। इससे आपकी टैनिंग भी जाएगी, आपको काफ़ी अपनी स्किन साफ साफ <laughs> लगने लगती है। तो इस तरह से मैं पूरे फेस पे लगा लूँगी और लगाने के बाद आपको D-Tan भी आपको 20 मिनट तक तो लगा ही रहने देना चाहिए, 15 से 20 मिनट लगा रहने दो। ब्लीच का टाइम है 10 से 15 मिनट और D-Tan आप थोड़ा ज़्यादा भी देर लगा के रख सकते हो। D-Tan आपका मतलब अगर ज़्यादा देर टाइम ओवर भी हो गया तो आपका नुकसान नहीं करेगा। तो इसको मैंने करीबन 15 मिनट लगा के रखा है और ये देखिए सूख गया है, सूख गया है ना ये। अब हम इसको क्लीन कर देंगे। तो मैं इसको क्लीन कराई हूँ, ये देखो। <laughs> फेस को क्लीन करने के बाद आप रगड़ के नहीं पोंछना है, हल्का सा थपथपा करके अपने फेस को इस तरह से वो पोंछ लेना है। और उसके बाद आपको लगा लेना है रोज़ वाटर या फिर एलोवेरा जेल या फिर आप कोई भी क्रीम लगा सकते हो। अब मैं अपने बालों को भी खोल लूँ, बिंदिया भी लगा लूँ। तो देख सकते हैं आप मेरा फेस काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो गया है। इसका लिंक जितनी भी चीज़ें मैंने यूज़ की हैं सबका परचेज लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये सारी मैंने जो है अमेज़ोन से मंगाई थी तो सबका लिंक दे दूँगी। आप देख सकते हो फेस काफ़ी ज़्यादा क्लीन क्लीन हो गया है, लेकिन थोड़ा सा ड्राइनेस सी आपको फील होगी। उसके लिए आप ना मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगा लो या फिर आप एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं। अगर आप धूप में जा रहे हो तो आप सनस्क्रीन लगा सकते हो। तो I hope आज का ये वीडियो से आपने अच्छे से जान लिया होगा कि ब्लीच और D-Tan में क्या फ़र्क है। और यहाँ पर मैं बड़बड़ बड़बड़ कर रही हूँ तो मेरी ने ऊपर से वॉइस ओवर कर दी, तो <laughs> इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं क्या बोल रही हूँ। तो मैं इस पहले सोच रही थी वही आवाज़ कर दूँ, लेकिन फिर बाद में मैंने वॉइस ओवर किया क्योंकि पीछे से काफ़ी खटपट खटपट की आवाज़ आ रही थी। तो सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छा लगे मेक से लाइक शेयर कमेंट्स जरूर करिएगा। इसके बाद मैंने जब बात करी थी तब मैंने मॉइस्चराइजिंग क्रीम नहीं लगाई थी, इसके बाद मैंने मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगा ली। अब देख सकते हैं आप फेस काफ़ी ज़्यादा ग्लोई सा हो गया है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ध्यान रखिएगा, फैमिली का भी।